Hi guys, welcome to my channel Easy Knitting Classes. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने अपने घरों में मस्त होंगे। तो देखिए गाइस, एक ये बेबी कैप लेके आई हूँ, छोटे बच्चे की कैप बहुत आसान तरीके से बन जाती है। आगे वीडियोस में मैं मैंने फुल बताया हुआ है कि आप इसको कैसे बना सकते हैं, स्टेप बाय स्टेप वीडियो बताया हुआ है। और इसका जो साइज है जीरो से छः महीने के बच्चे को बहुत आराम से आ जाएगी। प्लस इसमें वूल बहुत कम लगी है, बीस या इक्कीस ग्राम ऊन में ये पूरी कैप बनके कंप्लीट हो गई है। बहुत प्यारी सी कैप है, यहाँ पे देखिए इस तरह से काफ़ी सुंदर सी है एकदम से। ये इस तरह से जोकर टाइप से लुक आएगा, यहाँ पे ये चोंच सी निकली हुई आएगी इस तरह से बच्चे को। तो आगे वीडियो में पूरा बताया है मैंने सारा कुछ, वीडियो को फुल वॉच कीजिएगा, स्किप मत कीजिएगा। तो चलिए फिर ज़्यादा बातें ना करते हुए अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, इस कैप को बनाने के लिए मैं यहाँ पे फंदे ले रही हूँ, नॉर्मल पांच फंदों से स्टार्टिंग करूंगी मैं यहाँ पे। और वूल मैंने नॉर्मल ली है, थोड़ी सी नॉर्मल से ठीक ही है, ज़्यादा मतलब पतली नहीं है। और नौ नंबर की मैं इसके साथ सिलाइयाँ यूज करने वाली हूँ। तो सबसे पहले देखिए मैं इस तरह से पांच फंदे यहाँ पे डाल लूंगी, एक, दो, तीन, चार, पाँच, ठीक है। उल्टी साइड से यहाँ पे देखिए मैं पूरी रो जो है उल्टी बना के कंप्लीट करूंगी इस तरह से। अब हम आ गए फ्रंट साइड, ठीक है। अब फ्रंट साइड क्या करना है ये देखिएगा। अब यहाँ से हमारा जो पैटर्न है जाली वाला, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये वाला ये स्टार्ट होगा, ठीक है। तो देखिएगा इस तरह से। तो पहला फंदा मैं यहाँ पे स्लिप करूंगी सीधा, धागा अपनी तरफ लेकर आऊंगी, एक फंदा मैं बनाऊंगी उल्टा। अब इस पे हम बीच वाले फंदे पे हम जाली डालेंगे। तो देखिए उल्टा उल्टा बनाएंगे तो जाली हम इस तरह से डालेंगे, ठीक है। एक फंदा फिर बीच में उल्टा बनाएंगे, एक जाली हम फिर से यहाँ पे डालेंगे, बाकी ये दोनों फंदे हम उल्टे बना लेंगे, ठीक है। अब रॉन्ग साइड से हम आ, कोई फंदा नहीं कटाएंगे, इस चीज का आप ध्यान रखिएगा कि रॉन्ग साइड से हम कभी भी आ, हर बार रॉन्ग साइड बनाएंगे लेकिन फंदा नहीं घटाएंगे, वो बढ़ाएंगे उसमें, ठीक है, जाली नहीं डालेंगे इस तरह से। अब ये दो फंदे बढ़ जाएंगे हमारे पास, तो यहाँ पे मेरे पास हो जाएंगे सात फंदे। देखिएगा फिर से हम फ्रंट साइड पे, हर फ्रंट साइड पे हमें एक एक फंदा बढ़ाते हुए जाना है। तो देखिए एक फंदा हम ऐसे स्लिप कर लेंगे एज स्टिच, फिर देखिए वन टू, ठीक है। और ये हमारा रहा, सॉरी, ये बीच वाला फंदा है, तो यहाँ पे ये तीन फंदे हो गए, यहाँ जाली डालेंगे और इस फंदे को हम इस तरह से उल्टा बनाएंगे। अगेन जाली आएगी, तीनों फंदों को उल्टा बना लेंगे। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। अब रॉन्ग साइड आ जाएंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि रॉन्ग साइड से हमें जाली नहीं डालनी है। पहला फंदा स्लिप करके जितने भी फंदे हमारे पास हो गए उतने हम उल्टे बना लेंगे। तो देखिए जैसा मैं ये रिपीट करती जा रही हूँ बार बार, बस आपने यही रिपीट करते हुए जाना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि मेरे पास यहाँ पे दो जालियां हमने डाल ली हैं, ठीक है। देखिएगा मैं फ्रंट साइड से आके आपको बता देती हूँ ये चीज। अब देखिए ये दो जालियां हमने डाल ली यहाँ पे, एक जाली ये, दो ये, तो ऐसे करीबन मैं थर्टी फाइव जालियाँ, थर्टी फाइव, थर्टी सिक्स जालियां डाल लूंगी, ठीक है। ये देखिए इस तरह से हम स्लिप करेंगे। फिर से एक बार और देख लीजिए। अब देखिए वन, ये टू हो गया, ये थ्री, और ये जाली वाला फंदा है तो इसको भी हम उल्टा बनाएंगे। अब यहाँ पे फिर से जाली डालेंगे। तो इसी तरह से हम बार बार रिपीट करते हुए अपनी जो डिजायर लेंथ है वो हम कंप्लीट कर देंगे। और हमेशा यही ध्यान रखना है आपने कि उल्टी साइड से कोई जाली नहीं डालनी है, ठीक है। तो देखिए तीन जाली हो गई। तो देखिए इसी तरह से अपने वर्क को कंटिन्यू करते हुए मैं यहाँ पे जो है करीबन थर्टी फाइव जालियां बना के कर लूंगी कंप्लीट, ठीक है। तो थर्टी, ये तीन बना ली मैंने, वन टू थ्री, अब मैं थर्टी फाइव बना लूंगी टोटल, ठीक है। कलर कॉम्बिनेशन आप कोई भी रख सकते हैं। यहाँ पे पहले मैंने इतना बनाती हुई आई तो मैंने यहाँ पे ये पूरा ब्लू कलर से बनाया, उसके बाद फिर मैंने दो धारियाँ इसकी वाइट से दे दी, दो ब्लू से, एक वाइट से, फिर दो ब्लू से। कॉम्बिनेशन कुछ भी रख सकते हैं, सिंगल कलर में आप इसको बना सकते हैं, ठीक है। तो पहले मैं इसको इतना कंप्लीट कर लेती हूँ, फिर आपने इसको दिखा देती हूँ मैं आपको। यहाँ पे जो है ये जो जालियां हैं वो थर्टी फाइव बना के कंप्लीट कर ली हैं, यानी कि अगर आप इस तरह से काउंट करेंगे, देखिए one two three four five six, इस तरह से पूरी लास्ट तक यहाँ तक थर्टी फाइव बना के कंप्लीट कर ली है। अब मैं हूँ अपनी सीधी साइड। अब देख, अब देखिएगा क्या करना है मुझे, सॉरी गला थोड़ा सा मेरा खराब है। <clears throat> अब मैं यहाँ पे थोड़ा सा आपको मैं बताना चाहती थी, वैसे तो आप लोग होशियार हैं, बना लेंगे इस तरह से जाली तक उल्टा बनाते हुए आएंगे। देखिए इस तरह से जाली तक इस तरह से उल्टा बनाएंगे।
अभी देखिए जाली वाला फंदा था, उसे भी बना लेंगे। अब हमें यहाँ पे जाली डालनी होती थी तो अब हम जाली नहीं डालेंगे। यहाँ तक उल्टा बनाया, इसके बाद भी ये फली वाला फंदा भी हम उल्टा बनाएँगे। सभी फंदों को हम उल्टा बना लेंगे, ठीक है? यानी कि मेरे कहने का मतलब ये है कि अब जो है हम करीबन आठ सलाइयाँ यहाँ से स्टार्ट करेंगे तो ये धारियों में अगर काउंट करें तो चार धारियाँ सिंपल बिना फंदे बढ़ाए बनाएँगे, ठीक है? इस तरह से। मैंने यहाँ पे ये जो है चार धारियाँ बना के जहाँ से मैंने ये जालियाँ बनाई थी, ये देखिए इस तरह से। इसके बाद मैंने ये चार धारी बना ली है बिना जाली बनाए। वन, टू, थ्री और ये फोर। अब मैं यहाँ पे एक एक करके सभी फंदों को कर दूँगी बंद। तो देखिए इस तरह से हम फंदों को बंद करेंगे। अब दूसरा फंदा भी इस तरह से फ्रंट साइड से है तो इसे हम इस तरह से करेंगे। ये देखिएगा, इसके ऊपर से इसे निकाल देंगे, ठीक है। फिर से एक फंदा हम यहाँ पे सीधा बनाएँगे और इसके ऊपर से इसे निकाल देंगे। ये देखिएगा इस तरह से निकाल देंगे। फ्रंट साइड से है तो निट वाइज अगर हमने बंद करेंगे तो ये चेन जो है फ्रंट साइड पे आ जाएगी। पर्ल वाइज बंद करेंगे तो ये चेन जो है उल्टी साइड चली जाएगी रॉन्ग साइड से। तो ये चीज़ का खास ख्याल रखना चाहिए आपको। इस तरह से क्लिक करके मैं जो है सभी फंदों को बंद कर लूँगी। मैंने यहाँ पे ये सभी फंदों को एक साथ ये देखिए एक एक करके बंद कर लिया है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं आप, सभी फंदों को मैंने बंद कर लिया और यहाँ पे इतना लंबा धागा मैंने कट कर दिया। अब इसको सिलना किस तरह से ये देखेंगे। सबसे पहले हम सुई में धागा डाल लेंगे। ये देखिए मैंने सुई में धागा डाल लिया। अब ये स्टार्टिंग पॉइंट हमारा नीचे है, यहाँ पे देखिए हमने स्टार्ट किया था और एंडिंग पॉइंट यहाँ पे है। तो ये दोनों छोर हम इस तरह से मिलाएँगे, ऐसे ऐसे रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक हम इसे स्टिच कर देंगे, ठीक है। देखिए इस तरह से हम इसे सिल देंगे। सिलने का तरीका आप अपने हिसाब से जैसे भी करना चाहें वैसे कर सकते हैं। देखिए इस तरह से मैं इसे यहाँ से लेके पूरा यहाँ तक इसे सिल लेती हूँ। देखिए मैंने ये इस तरह से बंद कर दिया, ठीक है। अब ये हम इसे पहले सीधा कर लेते हैं, उसके बाद फिर बताती हूँ आपको। ये देखिएगा, अब ये देखिए इस तरह से हमारा ये कॉर्नर आ जाएगा, यहाँ पे ये कॉर्नर सा, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पे ये एक तरफ से सीधा है और एक तरफ से ऐसा है, तो उसके लिए आपने क्या करना है, पहले तो हम ये फिनिशिंग वर्क कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, ये ये वाला कॉर्नर हम इसके लेवल में करेंगे, ठीक है। ये अब देखिए इसके बाद हम इसे ऐसा करेंगे इस तरह से, और ये देखिएगा इसको जस्ट सेंटर में, पहले तो ये सिलाई को हम सेंटर में रखेंगे इस तरह से, ठीक है। ऐसे सेंटर में रखने के बाद इसको हम इतना फोल्ड कर देंगे, ठीक है। फोल्ड करके कोई भी ऐसा या कैसा भी सो पीस आपके पास कुछ भी बटन वटन पड़ा हो तो यहाँ पे आपने इसको इस तरह से टक कर देना है। ये देखिए, तो देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पे मैंने ये टाँका लगा दिया है और बटन मैं यहाँ पे अलग से टक कर दूंगी छोटी वाली सुई से। इसके बाद देखिएगा हमें क्या करना है, पीछे आ जाना है, ठीक है। पीछे आके कि ये थोड़ा सा मैंने इसके ऊपर किया है, ठीक है, तो ये वाला पार्ट जो है मेरा नीचा रह गया है। अब मैं क्या करूंगी, यहाँ से लेके यहाँ से लेके यहाँ तक, ठीक है, पहले मैं यहाँ पे कर देती हूँ मार्क। देखो एक साइड यहाँ से तो मैं स्टार्ट करूंगी और इस साइड मैं यहाँ पे मार्क कर देती हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे वैसे मैं यहाँ से पूरा यहाँ तक भी कर सकती हूँ, लेकिन मैं सेंटर तक ही मार्क करूंगी, इस तक, यहाँ तक ये मैंने मार्क किया। इसके बाद मैं यहाँ पे ले लूंगी सलाई, और सलाई से देखिए करूंगी क्या, मैं यहाँ से फंदे उठाऊंगी, है ना। बस एक पाइपिंग टाइप से जो बॉर्डर टाइप से होता है ना, बस वो बनाऊंगी मैं यहाँ पे जस्ट, और कुछ नहीं बनाऊंगी, छोटा सा। ये देखिएगा इस तरह से, देखिए फंदे मैं उठा रही हूँ यहाँ पे, तो एक एक चेन में एक एक फंदा उठाती जाऊंगी। वैसे तो ये काम ना मैं क्रोशिया से भी कर सकती थी, लेकिन मेरे कुछ जो सब्सक्राइबर हैं वो बोलते हैं कि उन्हें क्रोशिया चलाना नहीं आता है, निटिंग में ही बताऊं हर चीज़, तो इसलिए फिर मैं इसको ना निटिंग में ही बता रही हूँ आपको। इस तरह से हर एक चेन में से एक एक फंदा उठाती हुई जाऊंगी। ये आपने ये चेन दिख रही है ना, इसमें से एक एक फंदा उठाती हुई मैं इस तरह से जहां तक मैंने ये मार्क लगाया है वहां तक मैं उठाऊंगी। देखिए ये मार्कर हटा लेती हूँ, यहाँ पे मैं एक फंदा और ले लेती हूँ, एक और ले लेते हैं यहाँ पे इस तरह से। अब देखिए क्या करना है, अब जस्ट इसको हमें उल्टा उल्टा गार्टर स्टिच में बुनना है इस तरह से। दो सिलाई मैक्सिमम मैं दो सिलाई बनाऊंगी। ये देखिए मैंने पूरा यहाँ से बुन लिया। अब एक सिलाई मैं इधर से बुनूंगी, वो भी उल्टी ही बनाऊंगी इस तरह से। ये देखिए जस्ट मैं इसे एज अ बॉर्डर बनाने वाली हूँ बस।
ये देखिए मैंने ये बना लिया है, ठीक है। अब देखिएगा क्या करना है। अभी मैं एक सिलाई और बनाऊंगी, ठीक है, उसके बाद मैं यहाँ पे बंद कर दूंगी। तो देखिएगा इस तरह से एक सिलाई और बना लेते हैं। देखिए लास्ट में आ गए। अब हम जो है नेक्स्ट रो पे सभी फंदों को कर देंगे बंद एक एक करके, ठीक है। ये देखिएगा इस तरह से ये आया है पीछे। अब मैं यहाँ पे बंद कर दूंगी, देखिएगा। फ्रंट साइड से हूँ तो मैं इसको इस तरह से हम दो का एक करेंगे, फिर इसको हम इसमें डालेंगे दो का एक, फिर इधर डालेंगे दो का एक, दो का एक, दो का एक, इसके साथ मिला के दो का एक, ठीक है। इसी तरह से सभी फंदों को हम बंद करेंगे एक एक करके। अब देखिए मैंने यहाँ पे सभी फंदों को एक एक करके कर दिया है बंद, और यहाँ पे धागा थोड़ा आगे तक खींच दिया था जिससे ये लेबल में आ जाए। अब मैं यहाँ पे इसको कट कर दूंगी। तो ये देखिएगा यहाँ पे अब ये आया कैसा है, इसका लुक देख लीजिए आप। देखिएगा बैक साइड से ये लेबल हो गया और इसकी फिनिशिंग देखिए कितनी अच्छी आई है। अब ये फिनिशिंग वर्क तो हम कर लेंगे, इसको धागे को अंदर छुपा देंगे और यहाँ पे बटन लगा देंगे। अब देखिएगा आपके पास दो ऑप्शन है, आप इसको ऐसे भी रख सकते हैं, बच्चे को जस्ट ऐसे ही पहना सकते हैं, ठीक है। और सेकंड ऑप्शन ये है कि आप यहाँ पे एक यहाँ और एक यहाँ पे आई कॉर्ड बना सकते हैं सलाइयों से, ठीक है। आई कॉर्ड बनाना मैंने मेरे चैनल पे बताया हुआ है कि सलाइयों से ये जो डोरी होती है बच्चों की बांधने वाली, वो किस तरह से बनाई जाती है, तो आप वो वीडियो देख लीजिएगा, ठीक है। या फिर आप एक काम कर सकते हैं, यहाँ पे क्रोचेट से बना सकते हैं अगर आप क्रोशिया चलाना जानते हैं तो। और अगर आप क्रोशिया चलाना नहीं जानते हैं तो आप इसको ऐसे ही खुला भी छोड़ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए मैं यहाँ पे इस पे एक डोरी बना रही हूँ क्रोचेट से, ठीक है। तो देखिएगा ये साइड है, ये कॉर्नर्स इस तरह से सेंटर पार्ट लेके यहाँ से स्टार्ट कर देंगे हम यह डोरी बनाना इस तरह से। तो मैं यहाँ पे पर्पल कलर से ही बनाऊँगी, थोड़ी सी मोटा क्रोशेट हुक लेंगे इसमें और इस तरह से हम डोरी बनाना स्टार्ट कर देंगे, ठीक है। आई कॉर्ड बनाना स्टार्ट कर देंगे। वैसे बहुत आसान तरीका है आई कॉर्ड बनाने का, मैंने तो मतलब कई बार बताया है और क्रोचेट से तो मेरे चैनल पर मैंने कई बार बताया है। और जो मेरा क्रोचेट वाला चैनल है ना, उस पर भी मैं काफ़ी बार बता चुकी हूँ इसको कि आप इस तरह से क्रोचेट से आई कॉर्ड किस तरह से बना सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से थोड़ा सा मोटा क्रोशेट हुक ले लें आप, इस तरह से आप करेंगे, ये देखिए ऐसे, क्योंकि जस्ट छोटे बच्चों के लिए बना रहे हैं तो ज़्यादा हमें हैवी नहीं बनानी है इसके इसे, ठीक है। क्योंकि बच्चे तो वैसे भी निकाल तो पाते ही नहीं है, न्यू बॉर्न बच्चे जो होते हैं जीरो टू सिक्स मंथ के, हाँ, लेकिन एक से दो साल के, डेढ़ साल के जो बच्चे होते हैं ना, वो कैप नहीं लगाते हैं, तो इसलिए उनके लिए थोड़ा सा हैवी डोरी बना दे बना देनी चाहिए। लेकिन यहाँ पे ये बच्चों को बस जस्ट थोड़ा सा मतलब एक लुक भी आए और थोड़ा सा सपोर्ट बना रहे, बस ऐसा हमें ये आई कॉर्ड बनाना है। ये देखिएगा, तो इस तरह से मैं काफ़ी मतलब जितना भी आप बच्चे का, छोटे बच्चे का बनाना चाहते हैं, आपको बांधने में इजी हो। वैसे तो छोटे बच्चे को ये बनाना भी नहीं चाहिए, ज़्यादा छोटे बच्चे को बांधना में थोड़ी सी इरिटेशन होती है बच्चों को, थोड़ा सा किटकिट किटकिट करते हैं, रोते ज़्यादा हैं अगर बाँध दो तो। बट मैं आपको थोड़ा सा बस हिंट दे रही हूँ, हेल्प। तो जस्ट मैं इतनी ही रखने वाली हूँ, ठीक है। धागे को हम कट कर देंगे यहाँ पे इस तरह से, एक और चेन निकाल लेती हूँ, इसके बाद मैं एक जितना निकल पा रहा है उतना निकालूंगी और फिर मैं इसको ऐसे खींच दूंगी, ठीक है। फिनिशिंग वर्क हम कर लेंगे। जैसा मैंने ये यहाँ बनाया सेम ऐसा ही मैं यहाँ पे बनाऊंगी। तो देखिए गाइस, यहाँ पे मैंने ये बटन भी लगा दिया है, हैं आप देख सकते हैं यहाँ पे कैसा भी बटन लगा लीजिए, मेरे पास यहाँ पे ऐसा था। और ये आई कॉर्ड भी बना दी है, फिनिशिंग वर्क मैंने यहाँ पे कर दिया है। और आगे से आप देख सकते हैं इसका लुक कुछ इस तरह से आ रहा है, बैक साइड से इसका लुक कुछ इस तरह से आ रहा है। तो देखिए कितनी अच्छी ये किनारी और पाइपिंग बन गई है। आप इसे चाहें तो और बढ़ा सकते हैं। तो ये आराम से छः महीने के बच्चे को आ जाएगी। और मेरे पास ना कोई साइज नापने के लिए नहीं है, तो इसलिए मैं आपको जस्ट ऐसे ही बता रही हूँ कि ये बहुत ही आराम से आ जाएगी छः महीने तक के बच्चे को। तो आई होप कि आपको मेरी आज की वीडियो पसंद आई हो। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई तो मेरी इस वीडियो को लाइक कर दें, share कर दें सभी के साथ। चैनल पर पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब जरूर जरूर कर लें, बेल बटन प्रेस कर दें जिससे कि मेरे आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन समय से मिल जाए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स जरूर चेक कर लिया कीजिए, उसमें मैं काफ़ी सारी लिंक्स डाल देती हूँ, तो वो चेकआउट कर लिया कीजिए। मेरे अदर्स चैनल्स, व्लॉग्स चैनल्स, सारे लिंक्स उसमें मिल जाएंगे आपको। तो आई होप कि आप लोगों को, आप लोगों ने एंजॉय किया हो। तो चलिए फिर मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू, बाय बाय।